स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel education point पर। फ्रेंड्स, आज हम करेंगे Class 12 की Economics अर्थशास्त्र के में जो राष्ट्रीय आय निकाली जाती है वो देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। अगर आपने इसका पार्ट वन नहीं देखा है तो आप वो देख लीजिए, क्योंकि अगर आपने वो नहीं देखा है तो आपको अब आगे का समझ में नहीं आएगा। तो मैं पहले रिक्वेस्ट करूँ कि आप वो देख लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, हम आय विधि, हम जब राष्ट्रीय आय निकालते हैं हम उसे तीन विधियों के द्वारा निकालते हैं। पहली उत्पादन विधि, पहली उत्पादन विधि, दूसरी आय विधि, तीसरी व्यय विधि। तो आज हम देखेंगे आय विधि के द्वारा किस प्रकार से हम एक एक करके तीनों विधियों के बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर आय विधि ले ली है, फिर उसके बाद व्यय विधि लूँगी, फिर उसके बाद उत्पादन विधि लूँगी। तो देखिए, आय विधि के द्वारा हम राष्ट्रीय आय किस प्रकार से निकालेंगे। आय विधि को हम एनडीपीएफसी कहते हैं। तो आपको याद रखना है कि आय विधि को एनडीपीएफसी कहते हैं। एनडी आय विधि के द्वारा एनडीपीएफसी ही निकलता है, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला चलिए देखें, कर्मचारियों का पारिश्रमिक, इसका जो फॉर्मूला है वो है कर्मचारियों का पारिश्रमिक प्लस में प्रचालन अधिशेष प्लस में मिश्रित आय, ये फॉर्मूला है इसका, ठीक है, ये फॉर्मूला है। अब देखिए, अगर इनके, अगर ये ना दिए जाए और इनके स्थान पे कुछ और दे दिया जाए तो हम इसे कैसे पहचानेंगे। तो इनके स्थान पे अगर कुछ और दिया जाएगा तो चलिए देखते हैं हम यहाँ पर, अगर जो प्रचालन अधिशेष है वो ना दिया जाए और उसके स्थान पर अगर हमें किराया दिया जाए, लगान दिया जाए, रॉयल्टी दिया जाए, ब्याज दिया जाए और लाभ दिया जाए, तो हम इनको प्लस करके क्या कर देंगे, प्रचालन अधिशेष निकाल लेंगे। अगर इनमें से भी अगर कोई एक दो ना दिए जाएँ तो हम उनके स्थान पर जीरो लगाएँगे, ठीक है। तो ये जो है ये याद रखना, किराया प्लस में लगान प्लस में रॉयल्टी प्लस में ब्याज प्लस में लाभ, अगर ये दिए जा रहे हैं और उनके साथ साथ प्रचालन अधिशेष दिया जा रहा है तो हम प्रचालन अधिशेष लगाएँगे, ना कि ये, ठीक है। तो आपको देखना है सबसे पहले जो क्वेश्चन है उसमें प्रचालन अधिशेष दे रखा है या नहीं दे रखा। अगर नहीं दे रखा है तो हम देखेंगे कि उस क्वेश्चन में किराया, लगान, रॉयल्टी, ब्याज या फिर लाभ ये दे रखे हैं नहीं दे रखे, ये दे रखे हैं तो हम इन्हें ऐड करेंगे और जो नहीं दे रखे उसके स्थान पे जीरो लगा देंगे। अब देखिए, जो लाभ है, लाभ के भी कई नाम है, लाभ को भी कई हिस्सों में बांटा गया है जिन्हें ऐड करके लाभ निक-, लाभ बनता है। तो देखिए, निगम लाभ कर, या तो निगम लाभ कर या फिर निगम कर कहा जाएगा, ठीक है, निगम लाभ कर या फिर निगम कर कहा जाएगा, निगम कर दिया जाएगा। निगमों के अवतरित लाभ या बचत, तो ये दिया जाएगा और प्लस में लाभांश, तो इन तीनों को ऐड करके लाभ बनता है। अगर इसमें भी ऐसा ही, इसमें से किसी एक का ना दिया जाए तो आप जीरो ऐड कर सकते हैं।
अगर कुछ भी ना दिया जाए तो लाभ के स्थान पर जीरो ऐड कीजिए आप। तो ये है प्रचालन अधिशेष के स्थान पर अगर कुछ और दिया जाता है तो। अब देखिए मिश्रित आय, जो मिश्रित आय है उसे कहा जाता है स्वयं नियोजितों की मिश्रित आय। या तो आपको सीधे सीधे मिश्रित आय दे दिया जाएगा, या अगर उन्हें क्वेश्चन घुमाना है तो वो देंगे स्वयं नियोजितों की मिश्रित आय। तो आपको ये नाम याद रखने हैं। तो अगर बस आप फॉर्मूले याद रख लेंगे तो आपके जो क्वेश्चन है बहुत आसानी से हल हो जाएंगे। कर्मचारियों का पारिश्रमिक, अगर कर्मचारियों का पारिश्रमिक है वो नहीं दिया जाता है तो उसके स्थान पर हमें दे दिया जाएगा वेतन तथा मजदूरी प्लस में हम क्या करेंगे, सामाजिक सुरक्षा योजनाओं में मालिकों या फिर नियोक्ताओं, मालिक कहा जाएगा फिर नियोक्ता कहा जाएगा, का अंशदान या फिर योगदान। तो हमें क्या करना होगा, अगर हमें कर्मचारी का पारिश्रमिक नहीं दिया जाता उसके स्थान पर अगर ये दो दिए जाते तो इन्हें ऐड कर देंगे। अगर इनमें से भी कोई एक नहीं दिया जाता तो उसको जीरो लिख देंगे। अगर कोई भी नहीं दिया जाता तो बिल्कुल ही जीरो लिखेंगे इसका कर्मचारी का पारिश्रमिक। ठीक है, चलिए अब इसके आधार पर हम क्वेश्चंस देखते हैं, इसके एग्जाम्पल से इसे समझते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। हमारे सामने क्वेश्चन है, निम्न आंकड़ों द्वारा आय विधि तथा व्यय विधि से राष्ट्रीय आय ज्ञात कीजिए। तो इसमें हमें क्या करनी है, राष्ट्रीय आय निकालनी है, ज्ञात करनी है। तो इसमें हमें आय विधि और व्यय विधि के द्वारा निकालनी है। तो अभी हम आय विधि के द्वारा निकालनी सीखेंगे। जब हम व्यय विधि के बारे में पढ़ेंगे तो यही क्वेश्चन हम व्यय विधि में भी करेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि चाहे हम आय विधि से निकाले चाहे व्यय विधि से निकाले, जो आंसर है वो सेम निकलता है। तो अभी केवल हम आय विधि से देखेंगे। अगर मेंशन कर रखा है इस विधि से निकालना तो उसी से निकालना है। अगर नहीं बता रखा है और आपका जो फॉर्मूला है उसके सारी चीजें अगर उस क्वेश्चन में मिल रही है तो आपको उससे निकालना है। हमारे क्वेश्चन में जो आय विधि होती है उसका फॉर्मूला होता है कर्मचारी का पारिश्रमिक प्लस में प्रचालन अधिशेष प्लस में मिश्रित आय। परंतु जो क्वेश्चन है उसमें कर्मचारियों का पारिश्रमिक ना देकर इसमें दे रखा है हमें मालिकों का सामाजिक सुरक्षा योजना में योगदान, और दे रखा है इसमें जो अगले वाला देखिए इसमें सेवंथ दे रखा है वेतन व मजदूरी। तो हम इन दोनों को ऐड करेंगे जिससे कि हमें कर्मचारियों का पारिश्रमिक प्राप्त होगा। तो हमने जब फॉर्मूला पढ़ा था तो देखा था हमने। तो हमें क्या करना है, या तो आप पूरा पूरा लिखेंगे कि कर्म मालिकों का सामाजिक सुरक्षा योजनाओं में योगदान प्लस में वेतन और मजदूरी, या फिर आप इसका जैसे कि ये जो सिक्स है तो मैं यहाँ पर सिक्स डाल देती हूँ प्लस में फिर सेवंथ, इस प्रकार से डाल दीजिए अगर आपके पास टाइम की कमी है तो। ना तो आपको पूरा पूरा ही लिखना है कि सिक्स्थ में क्या दे रखा है फिर सेवंथ में क्या दे रखा है प्लस करके। फिर उसके बाद देखिए, उसके बाद होता है हमारा प्रचालन अधिशेष। तो जो प्रचालन अधिशेष है वो भी नहीं दे रखा है तो प्लस पहले लगा लेंगे हम, ये बन गया हमारा कर्मचारियों का पारिश्रमिक। अब हमें प्रचालन अधिशेष डालना है, यहाँ पर लिखना है। तो प्रचालन अधिशेष न देकर इन्होंने हमें दे रखा है ब्याज का भुगतान। फिर इसके बाद नाइन्थ दे रखा है लगान, टेंथ दे रखा है रॉयल्टी, और हमारा फोर्टीन दे रखा लाभ। तो इन सबको हम ऐड कर लेंगे तो प्रचालन अधिशेष निकल जाएगा। तो हम ऐड करेंगे एट्थ प्लस में नाइन्थ प्लस में टेंथ प्लस में फोर्टीन, ब्रैकेट क्लोज। तो इस तरीके से हम ऐड कर लेंगे। फिर हमें हमें हमारे फॉर्मूले में होता है मिश्रित आय। तो मिश्रित आय इसमें हमें कोई भी नहीं दे रखी है, तो हम इसमें जो मिश्रित आय है अपनी जीरो रखेंगे। यहाँ पर हम शो करें ना करें वो हमारी मर्जी होती है। तो अब चलिए अब इनको पुट करते हैं और आंसर निकालते हैं। मैं आपको बता दूं जो आय विधि है उसके द्वारा क्या निकाला जाता है, उसके द्वारा एनडीपीएफसी निकाला जाता है, एनडीपीएफसी। और हमें राष्ट्रीय आय निकालने के लिए कह रखा है राष्ट्रीय आय। तो पहले अभी हम एनडीपीएफसी निकालते हैं क्योंकि आय विधि के द्वारा राष्ट्रीय आय निकालना है, तो पहले हम ये निकालेंगे। तो देखिए जो इसमें सिक्स है वो दे रखा है फिफ्टी फाइव प्लस में जो सेवंथ है उसमें दे रखा है छह सौ, अब ब्रैकेट क्लोज प्लस में अब जो प्रचालन अधिशेष है वो करेंगे। इसमें एट्थ में हमें दे रखा है ट्वेंटी प्लस में टू हंड्रेड दो सौ प्लस में पच्चीस प्लस वन थर्टी। अब इनको प्लस करेंगे तो हमारा निकल के आ रहा है सिक्स फिफ्टी फाइव निकल के आ रहा है। छह सौ में फिफ्टी फाइव प्लस करेंगे तो हमारा सिक्स फिफ्टी फाइव निकल के आया है। अब देखिए इन सबको प्लस करेंगे तो हमारा निकल के आया है थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव। अब इन दोनों को प्लस करेंगे तो हमारा टेन थर्टी निकल के आया है। अब जो है ये हमारा टेन थर्टी निकल के आया है फाइनल, ये हमारा एनडीएफसी, एनडीपीएफसी निकल के आया है। और हमें क्या निकालना है, राष्ट्रीय आय निकालनी है। तो राष्ट्रीय आय क्या होती है हमारी, जो राष्ट्रीय आय होती है उसे हम बोलते हैं एनएनपीएफसी। ये हमारी राष्ट्रीय आय होती है एनएनपीएफसी। आपको याद रखना राष्ट्रीय आय को एनएनपीएफसी कहा जाता है। तो हमें एनएनपीएफसी निकालना है। तो मैंने आपको सिखाया था कि जो भी निकालना है वो यहाँ पर रखना है और जो दे रखा है उसे अंदर रखना है। तो अंदर कैसे रखेंगे हम, अंदर रखेंगे एनडीपीएफसी को, एनडीपीएफसी। अब नीचे वाले ये दो देखेंगे हम, ये दोनों सेम है। अब डीपी और एनपी अलग है, डीपी और एनपी अलग है, तो इन्हें एक जैसा करना है। तो एनपी से हम डीपी पे जाते हैं। जब हम एनपी से डीपी पे जाएंगे तो हमारा क्या आएगा, जब हम एनपी से डीपी पे जाएंगे तो हमारा ये वाला एरो आएगा। तो इस एरो का मतलब क्या होता है, साइन चेंज नहीं करना है।
तो इसमें क्या होगा, जो प्लस NFIA है इसका साइन प्लस ही रहेगा, तो प्लस NFIA ये होगा। अब देखिए NDPFC क्या निकला था, ये निकला था, तो हम इसे यहीं पर डाल देंगे। टेन थर्टी प्लस में NFIA क्या है हमारा, हमें तीस दे रखा है और इसमें क्या लिख रखा है, विदेशों को दी गई दी गई निवल साधन आय। तो NFIA वही होता है विदेशों से अर्जित आय, विदेशों को दी गई आय। तो जहां पर को आ जाता है विदेशों को, जहां पर भी को आ जाएगा विदेशों को, वहां पर क्या होगा, माइन जो साइन होगा वो चेंज हो जाएगा। वहां पर भी को आ जाएगा, वहां पर साइन चेंज हो जाएगा। और जैसे कि विदेशों को दी गई, को आ गया है इसमें विदेशों को, तो यहाँ पर साइन चेंज होगा। विदेशों से जो प्राप्त आय होगी वहां पर से है तो वहां पर सेम साइन रहेगा। तो यहाँ पर को है तो तीस दे रखा है, तो इसका अगर हम साइन चेंज करेंगे, तीस क्या है, पॉजिटिव है, तो अगर इसका ये सकारात्मक है तीस, अगर उसे हम नकारात्मक करना चाहते हैं तो माइनस लगाएंगे, नेगेटिव करना चाहते हैं तो माइनस तीस। अब देखिए टेन थर्टी में से थर्टी माइनस करेंगे तो हमारा थाउजेंड बन जाएगा, मतलब कि एक हजार। तो ये इसका फाइनल आंसर है। अब अगला जो क्वेश्चन है वो हमारे लास्ट ईयर के जो प्री बोर्ड था उसमें रिपीट, उसमें आया था ये क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं, इसी को निकालते हैं। तो देखिए आय विधि और व्यय विधि द्वारा कारक लागत पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद GNPFC की गणना कीजिए। तो इसमें दोनों विधि के द्वारा क्या करना है, GNPFC निकालना है। अभी हम केवल आय विधि देखेंगे। तो हमेशा आय विधि के द्वारा क्या निकलता है, NDPFC निकलता है। अगर आय विधि के द्वारा निकालने के लिए कह रखा है तो आय विधि के द्वारा हमेशा NDPFC ही निकलेगा, ठीक है, NDPFC ही निकलेगा और फिर उसे चेंज करेंगे हम राष्ट्रीय आय में, ठीक है, जैसे अभी पहले किया था हमने। तो चलिए NDPFC निकालते हैं। इसका फॉर्मूला वही है, कर्मचारियों का पारिश्रमिक प्लस में प्रचालन अधिशेष प्लस में मिश्रित आय। इसमें हमें कर्मचारियों का पारिश्रमिक सीधे सीधे दे दिया गया, इसके भाग नहीं दिए हैं। तो कर्मचारियों का पारिश्रमिक इसमें थर्ड पार्ट है। तो चलिए इसमें जो कर्मचारियों का पारिश्रमिक हम लिख देंगे, आपको ऐसे ही लिख के आना है एग्जाम में कि टीचर को एक बार भी क्वेश्चन पेपर उठाने की कोई आवश्यकता ना पड़े और ना उसे गुस्सा आए आपके आंसर शीट पर। कर्मचारियों का पारिश्रमिक आपको ऐसे ही लिखना है, इसमें प्रचालन अधिशेष, इसमें हमें किराया दे रखा है, प्रचालन अधिशेष के जो पार्ट है वो भाग दे रखे हैं, किराया प्लस में ब्याज दे रखा है इसमें हमें, और प्लस में हमें दे रखा है लाभ, तो ये तीन दे रखे हैं इसमें। और मिश्रित आय, जो मिश्रित आय है वो हमें दे ही नहीं रखी है, तो प्लस जीरो। तो देखिए कर्मचारियों का पारिश्रमिक हमें कितना दे रखा है, इसमें जो कर्मचारियों का पारिश्रमिक है वो सोलह सौ दिया गया है, प्लस में किराया दे रखा है हमें पांच सौ, प्लस में ब्याज हमें दे रखा है इसमें तीन सौ, प्लस में हमें लाभ दे रखा है 800 और जो मिश्रित आय वो है ही नहीं हमारी। अब देखिए 1600 प्लस में 500, 300 और 800 को प्लस करेंगे तो ये भी 1600 आ रहा है आंसर। अब इनको प्लस करेंगे तो हमारा 3200 हो जाएगा, 3200। तो देखिए हमारा जो एनडीपीएफसी है वो निकल के आया है 3200। अभी हमने क्या निकाला है, अभी हमने निकाला है एनडीपीएफसी। अब हमें क्या निकालना है, हमारे क्वेश्चन में दे रखा है हमें निकालना है जीएनपीएफसी, जीएनपीएफसी निकालना है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हम जो यहाँ पर लिखते थे G minus depreciation equal to N, फिर डीपी, डीपी प्लस में NFIA equal to NP। तो आपको क्या करना है, इसी प्रकार से आपको अपने एग्जामिनेशन जो शीट होती है उस पर लिख लेना आंसर शीट पर, और फिर से रब कर देना, जिससे कि टीचर को पता नहीं चलेगा आपने लिखा तो और आपका भी काम आसान हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए हम, हमें क्या करना है, हमें ये निकालना है और ये निकालना है और हमें ये दे रखा है। तो हम अब जो निकालना है वो यहाँ पर लिखते हैं और जो दे रखा है वो इधर लिखते हैं। हमने फर्स्ट वीडियो में देखा था, पार्ट वन में देखा था, एनडीपी एफ से लिख लिया। अब देखिए इसके नीचे के ये देखिए दोनों सेम है, डीपी और एनपी अलग है और एन और जी अलग है, तो डीपी और एनपी अलग है। तो इस साइड वाले से इस साइड पे जाते हैं, तो एनपी से डीपी पे जाना है, तो हम एनपी से डीपी पे जाते हैं, एनपी से डीपी पे जाते हैं तो हमारा ये एरो बन रहा है, तो इसमें क्या है, इसमें सेम साइन है, तो हमारा क्या होगा प्लस NFIA। और देखिए अब हमें एन और जी अलग है तो जी से एन पे जाएंगे, तो देखिए जी से जब हम एन पे जा रहे हैं तो हमारा साइन चेंज होगा, क्योंकि ये वाला एरो है तो इसमें क्या होता है, हमारा जो साइन होता है वो क्या होता है, चेंज होता है, साइन चेंज होता है। तो जी से एन पे जा रहे हैं तो इसका साइन क्या है, माइनस का डेप्रिसिएशन का, बीच वाले साइन चेंज होते हैं और बीच वाले ही लिखे जाते हैं यहाँ पर, तो माइनस का साइन है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, प्लस डेप्रिसिएशन या फिर मूल्यह्रास। तो हमें क्या करना है, एनडीपीएफसी हमारा कितना निकल के आया है, 3200 निकल के आया, प्लस में NFIA, हमारा जो NFIA है वो दे रखा है हमारा माइनस ट्वेंटी। इसमें लिखा है विदेशों से निवल शुद्ध कारक आय, तो इसमें से दे रखा है, जहां पर भी से होता है वहां पे सेम साइन रहता है उसका। अगर यहाँ पर को होता तो माइनस ट्वेंटी चेंज होकर हमारा ओनली ट्वेंटी हो जाता, साइन चेंज हो गया, माइनस से ट्वेंटी बन जाता, ठीक है। परंतु यहाँ पर क्या से दे रखा है इसलिए वही साइन रहेगा, तो माइनस ट्वेंटी ब्रैकेट में लिखेंगे ऐसे कि साइन में फर्क दिखे हमें कि ये प्लस है ये माइनस है। प्लस में डेप्रिसिएशन, जो डेप्रिसिएशन है वो हमें कितना दे रखा है, वो दे रखा है हमें ट्वेंटी, स्थिर पूंजी का उपभोग, जो स्थिर पूंजी का उपभोग है वो क्या है, मूल्य ह्रास होता है। स्थिर पूंजी का उपभोग, किसी भी पूंजी, कोई भी स्थिर पूंजी उसका उपभोग किया जा रहा है, ठीक है, जिससे कि उसमें क्या होगा, वो उसमें टूट फूट होगी तो उसका ह्रास होगा, मूल्य ह्रास। अब इसे सोल्व करके हमारा आंसर आ रहा है 3300, तो ये क्या हमारा करेक्ट आंसर है। अब जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसमें हम क्या करेंगे, व्यय विधि के द्वारा हम यही क्वेश्चन निकाल के देखेंगे और मैच करेंगे हमारे आंसर सही निकल रहे हैं या नहीं निकल रहे। अगर निकल रहे होंगे तो वो क्या है, वो सही निकले आंसर। तो हमें अगर अपनी रीचेकिंग करनी होती है कभी भी किसी क्वेश्चन की, तो अगर उसमें वही जो व्यय अगर, अगर हमने आय विधि से निकाले हैं और हमें चेकिंग करने, मान लीजिए इसी क्वेश्चन की चेकिंग करनी है, तो हम व्यय विधि से देखें या फिर किसी और विधि से देखें, तो हमें क्या देखना होता है उस क्वेश्चन में, व्यय विधि वाले जो हमारा फॉर्मूला जिसमें जो जो चीजें लग रही है वो उस क्वेश्चन पे में है या नहीं है, क्वेश्चन में होगी तो हम उससे रीचेकिंग कर सकते हैं, अगर नहीं होगी तो नहीं कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएं कैसी लगी। अगर आप चैनल पर नए हो और चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, साइड में जो बेल आइकन उसे प्रेस कर सकते हैं, जिससे कि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फोन में आ सके। Thank you.